नमस्ते दोस्तों, हफ्ते में एक बार इस मास्क को आप लगा करके देखें, स्किन बहुत ज़्यादा टाइट करेगा और ये स्क्रब का भी काम करेगा। ये मास्क बनाना से बनाया गया है, केला जो हम लोग खाने में यूज करते हैं, और बहुत अच्छा ये मास्क है। और विंटर सीजन में तो हफ्ते में एक दिन अगर आप इसे लगाएंगे तो आपके चेहरे पे बिल्कुल भी कालापन नहीं आएगा और स्किन पे जो झुर्रियाँ आ जाती है धूप में बैठने से वो भी नहीं आएगा। तो चलिए इस मास्क को बनाते हैं। अगर आप लोगों को पसंद आए तो please like कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, दूसरों के साथ शेयर कीजिएगा। चलिए इसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए आपको हाफ केला चाहिए, बनाना चाहिए जो आप खाने में यूज करते हैं, और छोटे-छोटे टुकड़ों में इसे कट कर लीजिए। बनाना स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। बनाना का आप पाउडर भी बना करके रख लीजिए और इससे भी आप अपने चेहरे पे पैक की तरह इस्तेमाल करेंगे तो वो भी बहुत अच्छा कर रहेगा। स्किन को एकदम टाइट करने के साथ-साथ स्किन पे जो कालापन होता है उसे भी ये दूर करता है। बनाना स्किन के लिए बहुत ही अच्छा है। जितना अच्छा खाने में हेल्थ के लिए है उतना ही अच्छा स्किन के लिए भी है। तो इसे अच्छा सा पेस्ट बनाने के बाद आप फॉक से इसे पेस्ट बना लीजिए और बनाने के बाद इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच हनी। हनी स्किन को मॉइस्चराइज करेगा और सॉफ्ट बनाएगा और जो दाग धब्बे होते हैं उन्हें भी ये दूर करता है। हनी का भी इस्तेमाल आप वीक में एक से दो बार ज़रूर कर लिया कीजिए अपने चेहरे के लिए, क्योंकि हनी एक क्लींजिंग का भी काम करता है। हनी में बहुत अच्छे अच्छे गुण होते हैं। तो इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिला लीजिए और लगभग दो चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ चावल का आटा। चावल के आटे में स्किन को ब्राइट करने की क्षमता होती है और चावल का आटा तो सब लोग जानते ही हैं कि बहुत ही अच्छा काम करता है स्किन के लिए और चमक लाता है, और जापानी लोग इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करते हैं, इसलिए उनके चेहरे पे चमक हमेशा बरकरार रहता है। तो हफ्ते में एक बार इसे इस्तेमाल करने बता रही हूँ, इसलिए मैं इसमें जो जो भी चीज़ डाली हूँ वो स्किन को ब्राइट करने के साथ साथ, टाइट करने के साथ साथ स्किन पे एकदम बहुत अच्छा सा ग्लो भी हमेशा बरकरार रहेगा। और उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच दही जो घर का बनाया हुआ है। आप आपके पास जो भी हो आप एक चम्मच दही इसमें मिला दीजिए। इन सारे चीज़ों को मिलाने के बाद मैं इसमें एक चीज़ और भी अभी डालूँगी जो अभी विंटर सीजन चल रहा है, इसलिए वो डालना ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप डायरेक्ट चावल का आटा अपने चेहरे पे लगाते हैं तो थोड़ा सा ड्राइनेस आ जाएगा, तो इसलिए अच्छा नहीं रहेगा। तो इसमें मैं डाल रही हूँ ग्लिसरीन का चार से पाँच बूंद। मॉइस्चराइज करने के लिए मैं इसमें शहद भी डाली हूँ और थोड़ा सा ग्लिसरीन भी डालू, डाली हूँ। ग्लिसरीन भी हमारे स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है और विंटर सीजन में तो ख़ास करके ग्लिसरीन का यूज करना ही चाहिए। तो आपको मैं शॉर्ट्स वीडियो में बताई हूँ ग्लिसरीन और नींबू का इस्तेमाल हमेशा करना चाहिए, तो आप लोग वीडियो को देखा कीजिए और समझा कीजिए। इस तरीके का पैक बनके रेडी हो चुका है। तो चलिए इसे अपने पूरे फेस पे लगा लेती हूँ और लगाने के बाद मैं आपको बता दूँ कि जब ये हल्का सा सूख जाए तो क्योंकि इसमें मैं चावल का आटा डाली हूँ और ये स्क्रब का भी काम करेगा, तो हल्के हाथों से मसाज करते हुए इसे आप अपने चेहरे से छुड़ा लेना और उसके बाद हल्का गुनगुना पानी से आप इसे धो लेना, क्योंकि विंटर सीजन है तो विंटर सीजन में हल्का गुनगुना पानी आपके चेहरे के लिए बहुत अच्छा काम करेगा। तो चलिए यहाँ पे देखिए धोने के बाद का स्किन कितना अच्छा है। तो मिलती हूँ और भी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।